गले में फंसा हुआ लगना या फिर गले में अटका हुआ महसूस होना, न जाने ऐसे कितने मेरे दोस्त होंगे, यानी कितने ऐसे हमारे व्यूअर्स होंगे, उनको ये समस्या देखने को मिल रही है। उनके काफ़ी सारे ऐसे कमेंट्स हैं जिसमें से मैंने कुछ क्वेश्चंस आपके पिकअप किए हुए हैं और उन क्वेश्चंस में से जो मैंने आप पुटअप किए हुए हैं उनमें से कुछ ऐसे कॉमन कारण हैं और ऐसे कुछ कॉमन रीज़न की वजह से ये समस्या आपको हो रही है जिसे समझना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। केवल और केवल अगर आप इसे समझ लेते हैं तो मैं 100% श्योरिटी के साथ आपको चैलेंज करता हूँ, आपकी समस्या ठीक हो जाएगी। अगर आप कुछ चीज़ें स्टेप कुछ फॉलोज करते हैं तो आपकी गारंटी से ये समस्या ठीक हो जाएगी। और अगर आप इसे ठीक करना चाहते हैं, अगर आप वास्तव में इसे ठीक करना चाहते हैं, गले में कुछ अटका हुआ लगना, गले में कुछ फंसा हुआ लगना, गले में कुछ अटका हुआ महसूस होना, इसे अगर आप वास्तव में ठीक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, क्योंकि जितने ज़्यादा लाइक्स होंगे वीडियो उतना ही ज़्यादा आगे जाएगा और आपके साथ में किसी अन्य व्यक्ति का अगर फ़ायदा होता है इस वीडियो को शेयर करने से तो ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले मैं आपको एक कुछ क्वेश्चंस मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। आपने छः महीने से दवाई खाई, आपने दो महीने से दवाई खाई, लेकिन आपको आराम मिला? और अगर आराम नहीं मिला तो क्यों नहीं मिला, क्या आपने सोचा? दूसरा मेरा प्रश्न ये है, आपने सारे जो मेथड थे, जो सारे आपने जो जितने भी दुनिया के नियम होते हैं समझ लीजिए, वो सब आपने किया, लेकिन क्या आपको रिलीफ मिला? इसके साथ में आप गुनगुना पानी भी पी रहे हैं, फिर भी क्या आपको आराम मिला? नहीं मिला। क्यों नहीं मिला, ये समझना हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर हमारे शरीर में जैसे टाइफॉइड हो गया, मलेरिया हो गया, या फिर हमें कोई और बीमारी जॉइंटिस हो गई, या फिर हमें इन्फेक्शन हो गया, या फिर हमें कॉमन कफ कोल्ड हो गया, या फिर हमें एलर्जी हो गई, या हमें हेडेक हो रहा है, या हमें माइग्रेन हो रहा है, या फिर हमें फेफड़ों से संबंधित कोई बीमारी हो गई जैसे ट्यूबरक्लोसिस हो गई, सीओपीडी हो गई, या फिर हमारे हाथ पैरों में सूजन आ गई, या फिर हमारी हार्ट बीट बढ़ गई, या फिर हमें चिंता फियर एंजाइटी हो रहा है, या फिर हमें कोई अन्य बीमारी हो रही है, तो ऐसी कंडीशन में हम करते क्या हैं, हमें क्या सिचुएशंस हमें फॉलो करनी पड़ती हैं। हम डॉक्टर के पास जाते हैं, 10-15 दिन की दवाई लेते हैं, ठीक हो जाते हैं, लेकिन इस सिचुएशन में आपको क्यों आराम नहीं मिल रहा है ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसको समझने के लिए इस वीडियो में बहुत सारी ऐसी चीज़ें आएंगी जो आपको समझना ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमने क्या बोला कि ये छः महीने की दवाई खाई, दो महीने की दवाई खाई, गुनगुना पानी भी पी रहे हैं, न जाने क्या क्या किया, फिर भी हमें आराम नहीं मिला। तो पहले तो ये प्रश्नों के आप उत्तर खुद से ढूंढने की कोशिश कीजिएगा।
फिर मैं आपको ये क्वेश्चन का आंसर देता हूँ। छः महीने से हमें दवाई से इसलिए आराम नहीं मिल रहा है क्योंकि हमें कोई बीमारी नहीं है। केवल और केवल अगर दो सिम्टम्स हमें होते हैं, गले में कुछ फंसा हुआ होना जिसमें मरीज को खाना खाते समय कोई परेशानी नहीं है, आराम से मरीज खाना खा रहा है, आराम से पानी पी रहा है, लेकिन जब उसको याद आ जाती है कि मेरे गले में कुछ समस्या हो रही है, गले से रिलेटेड थोड़ा सा इरिटेशन होता है, तो उसको गले में लगना, कुछ अटकना महसूस हो जाता है। आप इसे महसूस कीजिएगा, जब हमारा ध्यान कहीं और होता है, जब हमारा दिमाग कहीं और जगह होता है, हम कुछ काम कर रहे होते हैं, हम कुछ किसी चीज़ में बिजी हैं, तो हमें पता ही नहीं होता है कि हमें गले गले से रिलेटेड बीमारी है। अब अगर मान लीजिए किसी को टाइफॉइड हो जाए, तो टाइफॉइड में मरीज कितना भी कहीं भी दिमाग लगा ले, लेकिन उसको ये पता होगा कि मुझे बीमारी है, मुझे टाइफॉइड हो गया है, मैं मुझे फीवर आ रहा है, थकान हो रही है, वीकनेस हो रही है, जॉइंट्स में दर्द कभी-कभी होता है, मसल्स में दर्द कभी-कभी होता है, कभी-कभी पीठ में दर्द होने लगता है। तो ये समस्या उसको बनी रहेंगी क्योंकि उसको एक्चुअल में टाइफॉइड है, या फिर अगर उसको मलेरिया होगा तो एक्चुअल में उसको मलेरिया होगा, तो ये सिम्टम्स आएंगे उसको। तो वो कोई भी काम कर ले, पहली बात तो वो काम कर ही नहीं सकता है क्योंकि उसको ये सिम्टम्स अपीयर हो जाएंगे। जबकि गले की समस्या में क्या हो रहा है, हम रूटीन का वर्क कर रहे हैं, जब हम बिजी होते हैं तो हमें कोई समस्या नहीं होती है। जब हम फ्री हो जाते हैं, जब हम, अ, हमारा दिमाग थोड़ा सा यहाँ पर गले पर आ जाता है, तो हम, हमें ये महसूस होने लगता है कि गले में कुछ अटका हुआ है। कभी कभार हम थूक निकलते हैं तब हमें लगता है कि हमें गले में कुछ अटका हुआ है। मैंने कई सारे ऐसे पेशेंट्स को देखा है, कई ने रिपोर्ट्स भी कराई, लेकिन रिपोर्ट्स बिल्कुल नॉर्मल आती है। सीबीसी करा लिया उन्होंने, एंडोस्कोपी करा लिया उन्होंने, एक्सरे करा लिया उन्होंने, बाकी जितनी भी रिपोर्ट्स होती हैं सब करा लिया उन्होंने, लेकिन रिपोर्ट्स सारी नॉर्मल आती हैं। तो ऐसी कंडीशन में है क्या उनको? जब रिपोर्ट्स नॉर्मल आ रही है तो तब भी हमें ये समस्या हो रही है, तो आप सोचिएगा ये है क्या? क्योंकि पैथोलॉजी अगर कोई होती या फिर कोई ऐसी कंडीशन होती तो आपको ज़रूर, अ, उस रिपोर्ट में आती, क्योंकि हम टाइफॉइड का टेस्ट कराते हैं, मलेरिया का टेस्ट कराते हैं तो पॉजिटिव आता है ना, जब होगा तभी तो पॉजिटिव आएगा, अन्यथा नेगेटिव आएगा। हालांकि ये क्लिनिकल भी होते हैं, क्लिनिकल मलेरिया होता है और पैथोलॉजिकल, तो ये दोनों अलग-अलग हैं। क्लिनिकल में क्या है कि मरीज को रिपोर्ट निगेटिव आएगा लेकिन फिर भी उसको सिम्टम्स होंगे, फिर भी उसको सिम्टम्स होंगे, लेकिन जब हम आगे के टेस्ट कराते हैं तो उसका पॉजिटिव आएगा। तो ऐसी कंडीशन में यहाँ पर कोई भी, अ, टेस्ट कराने पर कोई भी समस्या नहीं आ रही, सारे टेस्ट नेगेटिव आ रहे हैं, तो ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ऐसी क्या सिचुएशन हो रही है हमारे साथ में जिससे कि टेस्ट नेगेटिव आ रहे हैं और आपको ये समस्या कंटिन्यूसली बनी हुई है।
तो यहाँ पर मैं आपको कुछ घरेलू इलाज बताने वाला हूँ। यहाँ पर किसी भी प्रकार का आपको कोई भी दवाई खरीदने की ज़रूरत नहीं है। और हो सकता है कि कल का वीडियो जो आएगा, उस कल के वीडियो में मैं आपको एक ऐसी मेडिसिन बताऊंगा जो ग्लेवस हिस्टेरिकस, ग्लोबस हिस्टेरिकस आपने नाम सुना है? मैंने दो से तीन वीडियो शायद मेरी ग्लोबस हिस्टेरिकस पे ऑलरेडी अपलोडेड हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन में आप चेक कीजिएगा। और एक नया ब्लॉग भी मैंने क्रिएट किया हुआ है जिसमें आपको गले से रिलेटेड सारी बीमारियों का इलाज मिलेगा। गले की रिलेटेड जितनी भी बीमारियां हैं वो सारी बीमारियां आपको देखने को मिलेंगी। अगर आपने वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसे सब्सक्राइब करें, उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। और अगर आपने उसे अभी विजिट ही नहीं किया है फर्स्ट टाइम, तो आप उस पर ज़रूर विजिट करें, आपके बहुत काम की चीज़ें वहाँ पर अपलोड होंगी। आने वाले टाइम में इन फ्यूचर आपको बहुत सारी जानकारियाँ वहाँ पर मिलेंगी, स्पेशली गले की समस्या और कोरोना से रिलेटेड सारी जानकारी आपको और ट्रीटमेंट से वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर कोई रिपोर्ट्स आपने कराया, रिपोर्ट्स नॉर्मल आया, इसका कारण मैं आपको बता देता हूँ। ये बीमारी हमारी ग्लोबस हिस्टेरिकस जैसी समस्या है और कई मरीजों को ग्लोबस हिस्टेरिकस भी है। ग्लोबस हिस्टेरिकस में क्या होता है, जब हम किसी चीज़ से डर जाते हैं, फियर हो जाता है, एक हिस्टेरिकल कंडीशंस होती है। मान लीजिए कोई आ, मैं दुखी होता हूँ, एक एक एग्जांपल आपको अच्छा सा देने की कोशिश करता हूँ। जब हम दुखी हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा दुखी होते हैं, तो हमने कई बार देखा होगा हमारा गला ऐसा हो जाता है जैसे कोई जकड़ रहा है। सांस नहीं आ, मतलब सांस जब लेते हैं तो दिक्कत थोड़ी बहुत होने लगती है। और जब हम थूक निकलते हैं ऐसी कंडीशन में, जब हम बहुत ज़्यादा दुखी होते हैं और ऐसी कंडीशन में जब थूक निकलते हैं तो थूक भी अंदर नहीं जाता है, वो ऐसा लगता है कि, कि अटक रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? उसका रीज़न ये था, जब हम दुखी होते हैं तो कुछ हॉर्मोन्स का रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाता है। जब ये हॉर्मोन्स रिलीज़ हो जाते हैं तो ये हॉर्मोन्स करते क्या हैं, हमारी मसल्स की एक्टिविटी को चेंज कर देते हैं। समझ रहे हैं? कुछ तो होते हैं जो हमारी मसल्स को रिलैक्स कर देते हैं, कुछ होते हैं जो हमारी मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो जब ये मसल्स कॉन्ट्रैक्टेड हो जाएगी तो जो पार्ट वहाँ पर होगा वो पार्ट अफेक्ट हो जाएगा। और उस पार्ट में जैसे मान लीजिए ये हमारी खाने की नली है और इसके चारों तरफ मसल्स हैं। अब इस मसल्स में जब हॉर्मोन्स अपना काम करेगा तो कुछ क्या होगा, डायलेट कर देगा, ऐसे मतलब रिलैक्स कर देगा। और कुछ हॉर्मोन्स क्या करते हैं, उसको कॉन्ट्रैक्ट कर देगा। तो जब ये कॉन्ट्रैक्ट कर देगा तो इसका डायमीटर क्या होगा, कम हो जाएगा। बीमारी कोई नहीं है, ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा तो डायमीटर इसका कम हो जाएगा, तो हमें क्या लगेगा कि कुछ अटक रहा है। ये मेन समस्या है, ठीक है ना। तो ये हमें समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। ये हॉर्मोन्स लेवल ही जो भी कर रहे हैं, हॉर्मोन्स लेवल कर रहे हैं, तो इससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर मरीज को केवल खाने से रिलेटेड कोई समस्या नहीं है, पीने से रिलेटेड समस्या नहीं है, लेकिन उसको कभी-कभी फीलिंग होती है कि सर मुझे गले में कुछ फंसा हुआ है, गले में कुछ अटका हुआ महसूस हो रहा है, तो उसके लिए डरना क्या। जब रिपोर्ट्स नॉर्मल आ रही हैं, सारे डॉक्टर्स आपसे ये कह रहे हैं कि एलर्जी है, ट्यूबर मतलब एलर्जी टाइप की है या कोई और बीमारी है, पीएनडी वगैरह है। अच्छा, एलर्जी के टेस्ट करा रहे हैं आप, पीएनडी वगैरह है, एल-, नोज़ एलर्जी है, साइनसाइटिस वगैरह है, राइनाइटिस है, क्रॉनिक राइनाइटिस वगैरह है, इनमें भी आप टेस्ट करा रहे हैं तो गले से रिलेटेड काफ़ी सारी समस्याएं हैं, उनमें भी डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि आपको इसकी वजह से, मतलब 10 डॉक्टर्स के पास जा रहे हैं तो 10 डॉक्टर्स भी अलग-अलग कारण बता रहे हैं। अब 10 डॉक्टर्स में से कौन सा डॉक्टर ने आपको सही जानकारी दी है वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये समझना हर किसी के बस का बात नहीं है, हर किसी के समझ में नहीं आ रहा है। अगर किसी भी व्यक्ति को, किसी भी एक डॉक्टर को, स्पेशली डॉक्टर की बात करें तो किसी भी एक डॉक्टर को अगर सही कारण समझ में आ जाता है तो बीमारी ठीक हो जाती है। तो यहाँ पर जैसे आ-, किसी का खून कम हुआ, खून किस वजह से कम हुआ है, आयरन की क-, कमी की वजह से कोई मरीज आयरन नहीं ले रहा है, या फिर कोई उसको मलेरिया हुआ था, या फिर, अ, खून अंदर, अंदर ही अंदर टूट रहा है, तो इन तीनों में से कौन सा कारण है? अगर आयरन देते रहेंगे और अंदर खून सेल्स टूटती रहेंगी तो मरीज का आय-, अ, कभी भी उसको एनीमिया ठीक नहीं होगा। अगर उसको मलेरिया हुआ होगा और मलेरिया कंटिन्यूसली चलता रहेगा और आप आयरन देते रहेंगे तो मरीज ठीक नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि आपको पहले मलेरिया ठीक करना होगा, क्योंकि मलेरिया की वजह से सेल्स, सेल्स टूट, टूट रही हैं वहाँ पर। तो जब मलेरिया ठीक हो जाएगा तो आपका हीमोग्लोबिन धीरे-धीरे बढ़ने लगेगा, समझ रहे हो? तो कारण एग्जैक्ट कॉज पे हमें पहुँचना है। और ये हार्मोन्स रिलीज क्यों होते हैं जो मैंने आपको बताया ग्लोबस हिस्टेरिका जैसी कंडीशन में, क्योंकि हम डर गए हैं, हमें फियर है, हम बिल्कुल फियर एंजाइटी लेस रहे, हमें किसी भी तरीके से, अ, एंजाइटी फियर डर से हमें दूर रहना है किसी भी प्रकार से, चाहे आप कैसे रहें, फैमिली के साथ हंसिए खेलिए, मस्त मस्त रहिए। कई सारे ऐसे कारण होते हैं जिनमें हम, अ, बहुत ज़्यादा सोचने लगते हैं, किस चीज़ का सोचना, मत सोचिए इतना। इसके अलावा योगा मेडिटेशंस कीजिए। आपको मैं फिर से आपको से कहता हूँ कि आप कितनी भी दवाइयाँ खा लीजिएगा, इसका इलाज आपको नहीं मिलेगा। आप इससे, अ, किसी प्रकार की दवाई खा लेंगे आप नहीं ठीक होंगे। आप ठीक होंगे तो सेल्फ ठीक होंगे। कैसे? आपको योगा मेडिटेशंस करना होगा। सुबह मॉर्निंग की जो वॉकिंग है आप उसे कर सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी मरीज को, अ, लेट उठने की आदत है मॉर्निंग में तो जल्दी उठिएगा अगर उसको समस्या है तो। तो मॉर्निंग की ऑक्सीजन जो है वो हमें लेना है, और अगर हम थोड़ा टहल सकते हैं मॉर्निंग में वो कीजिएगा। योगा मेडिटेशन जरूर कीजिएगा। अब योगा मेडिटेशन में क्या करना है, जैसे अनुलोम विलोम है नॉर्मली, इसके अलावा जो, अ, काफ़ी सारे यूट्यूब पर काफ़ी सारे ऐसे वीडियोस हैं जो गले से राहत दिलाने के लिए योगा मेडिटेशंस होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको उल्टे सीधे योगा मेडिटेशंस करने हैं, जो गले से रिलेटेड आपको समस्याओं से, अ, निजात देते हैं उन, उन योगा मेडिटेशंस को कीजिएगा। मेडिटेशंस तो आप आसान तरीके से कर ही सकते हैं, योगा कोई अच्छा सा देखिएगा, योगा ज़रूर कीजिएगा। नॉर्मल हम योगा करते हैं, सूर्य प्रणाम जैसे करते हैं, सूर्य नमस्कार जैसे हम करते हैं, उसे भी कर सकते हैं, क्योंकि उससे भी हमारे बॉडी के काफ़ी सारे हार्मोन्स, स्ट्रेस लेवल कम होता है। जैसे जैसे स्ट्रेस लेवल, एंजाइटी, डिप्रेशन धीरे धीरे कम होने लगेगा, वैसे ही हमारे हार्मोन्स लेवल कम होने लगेंगे। जैसे जैसे ही हमारे हार्मोन्स लेवल कम होंगे, हमारी समस्या धीरे धीरे ठीक होने लगेगी। मैं आपको श्योरिटी के साथ कहता हूँ, अगर आप इन सारी चीज़ों को फॉलो कर लेते हैं तो आप ठीक हो जाएंगे।
गले में जो लोग कंटिन्यूसली गले के लिए गर्म पानी पी रहे हैं, आप उसे बंद कर दीजिएगा। लंबे समय तक गुनगुना पानी न पिएं, इसके थोड़े साइड इफ़ेक्ट्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर जो मेन चीज़ है वो हमें यही देखनी होगी, इतनी लंबे समय तक दवाइयाँ न खाएं, आपको समस्या और भी हो सकती है। दवाइयों की वजह से कोई और ऑर्गन्स आपका डैमेज भी हो सकता है, इस चीज़ को समझना होगा। दूसरा, योगा मेडिटेशंस कीजिएगा, इसी से ये ठीक होगा। स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन को कम कीजिएगा, हटा दीजिएगा, आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी। जैसे जैसे हार्मोन्स लेवल कम होगा ये आपकी समस्या ठीक हो जाएगी। मेडिटेशन योगा से क्या होता है, हमारा ब्रेन अच्छा फंक्शंस करता है, शांत होता है। अगर ब्रेन में कुछ नकारात्मक सोच चलती है तो उसे ठीक करने में मेडिटेशन बहुत ज़्यादा सहायक होता है और कंसंट्रेशन के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो मेडिटेशन योगा ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि आपकी बीमारी ये ठीक हो जाएगी। मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ, ये समस्या आपको इसी से यहीं से ठीक होने वाली है। अगर आप थोड़ा सा पेशेंस रखें, आपको घबराना नहीं है, किसी भी तरह से आपको उल्टी सीधी दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी मैं आपको कल के वीडियो में एक छोटा सा क्लिप ज़रूर दूंगा कि फिर भी शायद आपको उस भी, उस मेडिसिन से आराम मिल जाए, क्योंकि काफ़ी लोगों की अभी भी डिमांड होगी कि सर नहीं, हमें तो मेडिसिन ही खानी है। तो मैं कल का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, आप उसे भी देखिएगा। और आज के इस वीडियो में मुझे लगता है आप थोड़ा सा मोटिवेट होंगे, आप थोड़ा सा इस बीमारी को हटाने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा नहीं, पूरी तरीके से हटाना है। अगर हम पूरी तरीके से ठान लें कि हमें ये काम करना है तो करना है। तो आप एंजाइटी डिप्रेशन को हटा दीजिए, मेडिटेशन योगा कीजिए, सुबह की जो मॉर्निंग की ऑक्सीजन है वो अच्छे तरीके से लीजिएगा और सुबह वॉकिंग पर अगर आप जा सकते हैं तो लीजिए जाइएगा। ज़्यादा गले के बारे में सोचिए नहीं। रिपोर्ट आपने करा ली है, रिपोर्ट्स नॉर्मल है, तो आप फिर क्यों डर रहे हैं? फिर हमें डरने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। सो आज के इस वीडियो में इतना ही। मुझे लगता है आपके लिए ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होगा, ये समझने के लिए कि हमें कोई बीमारी नहीं है, ये सिंपल और सिंपल ग्लोबस हिस्टेरिकस जैसी समस्या है और कई मरीजों को ग्लोबस हिस्टेरिकस भी है। तो ग्लोबस हिस्टेरिकस के लिए कोई इलाज की ज़रूरत नहीं होती है, काउंसलिंग की ज़रूरत होती है। और कोई अगर मोटिवेट कर दे, कोई अगर अच्छा व्यक्ति मिल जाए जिसके सहारे से ये हार्मोन्स लेवल चेंज हो जाएंगे तो आपकी समस्या ठीक हो जाएगी, गारंटी यही है और यही, यहीं से ये बीमारी ठीक होती है। Thanks for watching, have a nice day. फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में। ब्लॉग्स को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। फिर मिलते हैं, नमस्कार, जय हिंद।